नमस्कार साथियों, मैं Ashish Pandey practice set seventh के साथ आपके सामने उपस्थित हूं और आज हम लोग सेवन्थ प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे जो कि UP POLICE CONSTABLE की भर्ती के लिए हिंदी से संबंधित है। ठीक है, तो आइए करते हैं। साथियों देखिए, आपके लिए पहला जो प्रश्न है वह स्वर से संबंधित है और क्वेश्चन नंबर एक में किस समूह में देखिए सभी स्वर दीर्घ हैं, यह प्रश्न पूछा गया है। ठीक है, तो कौन सा जो विकल्प होगा वह सही होगा? तो आप देखिए दीर्घ स्वर, दीर्घ स्वर, दीर्घ स्वर, यह भी दीर्घ स्वर, यह भी दीर्घ स्वर, तो सभी क्या है, सभी दीर्घ स्वर आपको विकल्प ए में मिल जाएंगे। तो इस प्रकार से देखेंगे तो विकल्प ए जो है आपका आंसर होगा। ठीक है, दिए गए वाक्य में उपयुक्त विराम चिन्ह, ठीक है, का चयन करना है। आपके समक्ष चार विकल्प हैं और इन विकल्पों में से जो सबसे उपयुक्त विकल्प है उसका चयन करना है। ठीक है, आप देखिए तो विकल्प जो आपका बी विकल्प है वह आपके लिए सबसे उपयुक्त विकल्प है। और जानते हैं आप कि आपको क्या करना है कि जो ये विराम चिन्ह है उसमें अल्प विराम का चयन करना है। ठीक है, तो अल्प विराम में कौन सा सबसे सुटेबल अल्प विराम है? तो देखिए ये क्या है, उद्धरण चिन्ह। ठीक है, ठीक, तो ये दोहरा उद्धरण चिन्ह है जिसको कि हम लोग सिंगल इन्वर्टेड और डबल इन्वर्टेड कहते हैं ना, तो दोहरा उद्धरण चिन्ह है ये। और ये क्या है, ये थोड़ा सा इसको ऐसे होना चाहिए था, इसको ऐसे, ये इकहरा या एकल उद्धरण चिन्ह। ये क्या है, आप जानते हैं अर्धविराम है ये, और ये अल्प विराम। ठीक, अब देखिए आपका जो विकल्प होगा वह विकल्प कौन सा है, डी विकल्प। और इस अल्प विराम को लगाने के बाद जो आपका उत्तर होगा क्या होगा, रुको रुको वह क्या कह रही है, अंत में पूर्ण विराम लगा दें। ठीक है, तो ये आपका सही वाक्य होगा। ठीक है, आगे चलेंगे।
निम्नलिखित में से कौन सा शब्द व्यक्तिवाचक संज्ञा वाला, व्यक्तिवाचक संज्ञा वाला शब्द नहीं है, पूछा है और तो नहीं है, देख लेते हैं। देखिए मोहन, काशी, यमुना नदी, चार विकल्प दिए हैं। तो आप लोग जानते हैं मोहन क्या है, व्यक्तिवाचक है, संज्ञा, ठीक है। काशी शहर का नाम है तो यह भी, और यमुना एक नदी का नाम है व्यक्तिगत रूप से, तो ये क्या है, व्यक्तिवाचक संज्ञा है, ठीक है। जबकि नदी क्या है, क्या है, जातिवाचक, ठीक है, जातिवाचक संज्ञा है। तो आपको पूछा क्या है, कौन सा नहीं है, तो विकल्प जो है आपका डी सही हो जाएगा, विकल्प डी। सर्वनाम के कुल कितने भेद होते हैं, आपसे पूछा गया है सर्वनाम के कुल कितने भेद होते हैं, कितने भेद होते हैं सर्वनाम के। इससे पहले भी कक्षा में मैंने आपको बताया है कि सर्वनाम के कुल कितने भेद होते हैं। तो सर्वनाम के भेद आप लोग जानते हैं कितने होते हैं। पहला भेद कौन सा है, पुरुषवाचक सर्वनाम, पुरुषवाचक सर्वनाम। दूसरा कौन सा है, निश्चयवाचक, निश्चयवाचक सर्वनाम। तीसरा है अनिश्चयवाचक सर्वनाम, वाचक सर्वनाम। चौथा कौन सा है, प्रश्नवाचक, प्रश्नवाचक सर्वनाम। और देखिए पांचवा कौन सा प्रश्न, कौन सा सर्वनाम है, पांचवें में कौन सा सर्वनाम है, तो आप जानते हैं निजवाचक सर्वनाम। हिंदी में एक निजवाचक सर्वनाम भी तो है, निजवाचक सर्वनाम है, निजवाचक सर्वनाम जानते हैं आप, पिछली कक्षा में आपको बताया था। सिक्स्थ जो छठा है वह संबंध, वाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम भी होता है। जानते हैं आप लोगों को, मैंने पहले भी बताया है, और इन चीज़ों को लगातार अभ्यास में रखिए, ठीक है। तो आप जानते हैं सिक्स्थ, आपका जो विकल्प सिक्स्थ है वो सही हो जाएगा। आगे चलेंगे। मुझे छोटी बच्ची के लिए कुछ नए कपड़े खरीदने हैं, मतलब एक वाक्य दिया है आपको और विशेषण कितने हैं, कितने विशेषण हैं इसमें आपको पहचानने हैं। तो देखिए बच्ची के सामने पहले क्या है, छोटी, ठीक है, कुछ और नए कपड़े खरीदने हैं। तो देखिए कुल मिलाकर तीन जो विकल्प हैं, विकल्प में तीन विशेषण आपसे पूछा गया है और जो कि आपका विकल्प ए में दिया हुआ है, ठीक है। आगे चलेंगे। क्रिया के पद परिचय में इनमें से क्या क्या होता है, ठीक है, क्या क्या होता है। देखिए क्रिया का प्रकार, वाच्य, पुरुष, लिंग, वचन, काल, वह शब्द जिससे क्रिया का संबंध होता है, उपरोक्त सभी होते हैं, ठीक है। तो विकल्प आपका जो है डी सही होगा। छठवां क्वेश्चन क्या है, रमेश अच्छा गाता है, वाक्य में अच्छा क्या है, अच्छा क्या है, क्रिया विशेषण है, विशेषण है, अव्यय है, भाववाचक संज्ञा है। देखिए अच्छा जो है वह है विशेषण, ठीक है, क्योंकि वह गाने की आ, अच्छा गाता है, ठीक है। तो आप देखेंगे आपका जो विकल्प होगा क्रिया विशेषण होगा, क्यों, गाने की क्रिया के बारे में बता रहा है, ठीक है। तो आपका जो विकल्प ए है वह सही हो जाएगा। सेवेंथ में आपको ए विकल्प सही टिक करना है, ठीक। आगे शब्दों के लिंग परिवर्तन की दृष्टि से कौन सा युग्म असंगत है। देखिए आपके सामने कुछ युग्म दिए हैं और उनमें देखेंगे लिंग परिवर्तन की दृष्टि से कौन सा असंगत है। तो बूढ़ा बुढ़िया, कटोरा कटोरी, हथौड़ा हथौड़ी, माली मालिन होता है, ठीक है, मालिन न कि मालिनी। तो विकल्प आपका डी सही हो जाएगा, ठीक है। आठवां क्वेश्चन की ओर देखेंगे। दिए गए शब्द में वचन बताइए, ठीक है। तो वचन बताना है, कौन सा वचन है। तो देखिए चाय एक शब्द है, चाय सदैव किस वचन में प्रयुक्त होती है, एक वचन में, ठीक है। तो विकल्प आपका जो होगा क्वेश्चन नंबर नाइन में, वो विकल्प आपको देखिए नाइन का बी सही है, एक वचन, क्योंकि चाय सदैव एक वचन में प्रयुक्त होती है, ठीक है। हिंदी में द्विवचन होता नहीं, त्रिवचन होता नहीं, बहुवचन होता है, बहुवचन में नहीं होगा, ठीक है। निम्नलिखित प्रश्नों में चार विकल्पों में से, निम्नलिखित प्रश्नों में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए वाक्य के काल का सही विकल्प हो, दिए गए वाक्य का सही विकल्प काल की दृष्टि से हो, ठीक है। मैंने आज एक फिल्म देखी थी, ठीक है। तो देखिए पूर्ण भूतकाल में क्या होता है, वाक्य पूर्ण भूतकाल का जब होता है तो उसमें क्या होता है, कार्य पूरा पूरा समाप्त हो जाता है। आसन्न भूतकाल में क्या होता है कि कोई व्यक्ति जो काम करा कर रहा है वह अपनी क्रिया अभी ही तुरंत ही समाप्त किया है, जैसे उसने आ, सो लिया है, ठीक है, वह पत्र पढ़ लिया है, तो ये होता है। और पूर्ण वर्तमान काल था है तो होगा नहीं। सामान्य वर्तमान काल जैसे वह पढ़ता है या सामान्य वर्तमान का काल है। पूर्ण वर्तमान मैंने खाना खा लिया है, ठीक है, वह पत्र पढ़ता है। इस प्रकार से आप देखेंगे तो जो विकल्प आपका है वह है पूर्ण भूतकाल, ठीक है। तो जो विकल्प आपका दिया है पूर्ण भूतकाल का है यह वाक्य, आपको विकल्प ए का चयन करना है, ठीक है। विकल्प ए टेंथ क्वेश्चन में विकल्प ए आपका कौन सा होगा, दसवां का ए। आगे चलेंगे, निम्नलिखित में से वाच्य भाववाच्य वाक्य का चयन करिए। मैं उठ नहीं सकता, हमारे द्वारा सस्ता आसानी से रास्ता आसानी से पार किया गया, उसके द्वारा भोजन पकाया गया, मेरे भाई से लड़ा नहीं जा सका, ठीक है। आपके सामने चार विकल्प दिए हैं, निम्नलिखित में से भाववाच्य वाक्य का चयन करना है, ठीक है। तो मेरे भाई से लड़ा नहीं जा सका, ठीक है, विकल्प जो होगा आपका वह विकल्प ग्यारहवें में डी सही होगा, ठीक है। आगे चलेंगे, लड़के ने कुत्ते को मारा। देखिए क्वेश्चन है, लड़के ने कुत्ते को मारा वाक्य में कौन सा कारक है, कारक पूछा गया है, तो कारक कौन सा है इसमें, लड़के ने, तो कर्ता ने कौन सा कारक है, ने में कौन सा कारक है, कर्ता कारक है, ठीक। और को मारा तो कर्म कारक, कर्म कारक का क्योंकि कर्ता ने कर्म को चिन्ह होता है ना, तो आपका विकल्प बारह का डी होगा, ठीक है। आगे चलेंगे, देखिए इनमें से कौन सा शब्द एकल का तद्भव नहीं है, एकल का तद्भव शब्द पूछा गया है, तो देख लीजिए आप, इनमें से कौन सा शब्द एकल का तद्भव शब्द नहीं है, अकल, अकिल, अकेला, कोई नहीं। तो जानते हैं आप एकल शब्द का तद्भव क्या होगा? अकेला, ठीक है। तो जहां पर विकल्प अकेला है वो आपका विकल्प होगा, ठीक है। विकल्प आपका थर्टीन में सी सही है। आगे चलेंगे। निम्न में से अत्याचार शब्द में कौन सा उपसर्ग लगा है? देखिए इसमें उपसर्ग पूछा है और कौन सा उपसर्ग लगा हुआ है यह बताना है। सरल सा क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं है। और जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करने में आ, देख रहे हैं, प्रैक्टिस करते जा रहे हैं, वैसे वैसे आपको आसान भी लग रहे होंगे उदाहरण, ठीक है। तो देखिए अत्याचार और अत ये नहीं है, बल्कि विकल्प सी आपका सही है, अत्याचार, ठीक है। अति धन आचार, ठीक है, ऐसे मिलकर बनाए अत्याचार बनेगा, ठीक है। ओके, आचार विचार होता है ना। आगे चलेंगे। विश्वसनीय शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय है, कौन सा प्रत्यय प्रयुक्त है? तो 15 में डी देखेंगे आप, तो विश्वसनीय शब्द में अनीय प्रत्यय लगा हुआ है, ठीक है। आगे चलेंगे। निम्नलिखित विलोमार्थी शब्द युग्मों में कौन सा असंगत है? देखिए कौन सा असंगत है। अंतरंग का बहिरंग होता है, सही है। अल्पायु का दीर्घायु है, सही है यह भी। अनुराग का विराग होना चाहिए, ठीक है, अनुराग का विराग होता है, राग का द्वेष होता है, ठीक। अनुराग का विराग नहीं होगा और राग नहीं होगा, बल्कि अनुराग का विराग होगा। अमर और मर्द, तो विकल्प आपका जो है वह कौन सा विकल्प होगा? थर्टीन में जो विकल्प है आपका सी विकल्प सही है, ठीक है। थर्टीन में सी विकल्प सही है, अनुराग विराग होता है। आगे चलेंगे। देखिए दिए गए शब्दों का विलोम शब्द ज्ञात कीजिए, कौन सा विलोम शब्द है? ऊर्ध्वगामी का क्या होगा विलोम? अधोगामी। विमुख का क्या होता है? सम्मुख, ठीक है, विमुख का सम्मुख, अधम का उत्तम, उदयाचल अस्ताचल, ठीक है, उदयाचल का अस्ताचल। तो ये आपके विकल्प होंगे, आपका विकल्प ए सही होगा और शेष निम्न है। आगे चलेंगे। द्रबहु सो दशरथ अजिर बिहारी, अजिर शब्द है और इसमें रेखांकित शब्द का अर्थ पूछा गया है, तो कौन सा अर्थ होगा? बूढ़ा होगा, अमर होगा, आंगन होगा, ज्वर रहित होगा। तो साथियों जानते हैं अजिर का मतलब क्या होता है? आंगन होता है, तो अजिर मतलब आंगन होगा, बूढ़ा अजर मतलब होता है, ठीक है। तो आगे चलेंगे। किसान बहुत मेहनत करते हैं, किसान बहुत मेहनत करते हैं, इसमें आपको किसान के स्थान पर प्रयुक्त होने वाला शब्द बताना है। तो जानते हैं आप खेती जीवी जो होता है वह किसान के लिए प्रयोग कर सकते हैं, तो आपका विकल्प जो होगा ए विकल्प सही होगा, ठीक है। आगे चलेंगे।
देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में निम्न में से किस वाक्य में कर के सही, कर मतलब कर के सही अनेकार्थी शब्द का प्रयोग हुआ है, कर के सही अनेकार्थी शब्द का प्रयोग हुआ है। तो देखिए विकास अत्यंत उत्साही था, नयन ने वह कार्य पूरा नहीं किया, राजीव ने अपने हाथ खड़े कर दिए। ठीक है, यह अत्यंत गंभीर मामला है। तो देखिए कर के सही अनेकार्थी शब्द का प्रयोग ट्वेंटी का सी में हुआ है। ठीक है, ट्वेंटी का सी आप लोग लगा लीजिए। किस विकल्प में शब्द युग्म का अर्थ भेद सही नहीं है? किस विकल्प में? देखिए इसमें क्वेश्चन है और इसमें से कोई एक आंसर ऐसा है जिसमें से कि अर्थ का विकल्प सही नहीं है, तो उसको आप लोग मिला लेंगे। ठीक है, मिलाने के लिए देख लेते हैं हम लोग। तो शब्द युग्म क्या है? अभिराम है, अविराम है। अभिराम का मतलब क्या होता है? अविराम का तो मतलब लगातार होता है, लेकिन अभिराम का क्या मतलब होता है? अभिराम का मतलब होता है सुंदर। ठीक है, तो सुंदर यहाँ तो दिया नहीं, स्थिर दिया है और अर्थभेद सही नहीं है। ठीक है, तो कौन सा होगा? आदि, आदि, आदि मतलब आरंभ, आदि मतलब अभ्यस्त, अचल मतलब स्थिर और अंचल मतलब क्षेत्र, अयस मतलब बदनामी, अयस मतलब लोहा। तो देखिए आपका विकल्प जो ए है उसमें दिया हुआ आपको आंसर मिल जाएगा। ठीक है, आगे चलेंगे। जिसके आने की तिथि न हो, ठीक है, वाक्यांश के लिए एक शब्द देना है, तो जिसके आने की तिथि निश्चित नहीं होती उसको क्या कहा जाता है? अतिथि कहा जाता है। ठीक है, जहां जाया न जा सके वाक्यांश के लिए कौन सा शब्द होगा? अगम्य। ठीक है, अधिगम का मतलब क्या होता है? सीखना। निर्गम का मतलब सुगम, जिसको आसानी से किया जा सके सुगम। निर्गम जहां, आगे चलेंगे तो आपका विकल्प बी सही होगा, अगम्य। ठीक है, चौबीस, निम्नलिखित में से एक कथन गलत है, उसको देखना है कौन सा कथन गलत है। दो वर्णों के मेल से होने वाला विकार जो है संधि कहलाता है। एक कथन गलत है, एक ही कथन की बात हो रही है, देख लें। दो स्वरों के मेल से उत्पन्न विकार को स्वर संधि कहते हैं। ठीक है, दो स्वरों के मेल से उत्पन्न विकार को स्वर संधि कहते हैं। व्यंजन से स्वर अथवा व्यंजन के मेल से उत्पन्न विकार को व्यंजन संधि कहते हैं। चलिए ठीक है, विसर्ग के साथ विसर्ग के मेल से उत्पन्न विकार को विसर्ग संधि कहते हैं। नहीं, ये गलत है, क्योंकि तो ये गलत है तो ये आपका विकल्प हो जाएगा सही का। ठीक है, लेकिन क्या होता है, विसर्ग के साथ स्वर या व्यंजन के मेल से उत्पन्न विकार को विसर्ग संधि कहते हैं। ठीक है, विसर्ग संधि में क्या होता है, विसर्ग के बाद स्वर या व्यंजन आना चाहिए, विसर्ग संधि कहेंगे। ठीक है, आगे चलेंगे, आगे चलते हैं। देखिए निम्नलिखित पदों में कौन सा पद अव्ययी भाव का उदाहरण नहीं है? तो कोई एक ही होगा, बाकी सभी तो अव्ययी भाव के होंगे। तो देखिए साथियों, प्रत्येक, यथाशक्ति, प्रतिदिन, ये तीनों ही उदाहरण क्या है, अव्ययी भाव समास के हैं, अव्ययी भाव समास के। ठीक है, जबकि राजपुत्र तत्पुरुष समास का उदाहरण, ठीक है, तत्पुरुष समास का उदाहरण है, जिसका कि विग्रह क्या होगा, राजा का पुत्र, राजा का पुत्र। और इसमें देखा जाए तो संबंध तत्पुरुष समास है, संबंध तत्पुरुष समास है। ठीक है, देख लीजिएगा इसको। बेसिकली तो तत्पुरुष है, और तत्पुरुष में भी पूछा जाए कि किसका है तो आप बताएंगे राजा का पुरुष, उसका विच्छेद हो जाएगा, समास विग्रह होगा, विग्रह है ये। और इसका जो भेद है संबंध तत्पुरुष समास का है। ठीक है, भेद। आगे चलेंगे। निम्नलिखित में शुद्ध वाक्य है, कौन सा शुद्ध वाक्य है इसको देख लेते हैं। हम लग, हम लग उत्तर लिख, लिखते हैं, हम लोग उत्तर लिखते, लिखत हैं, हम लोग उत्तर लिखते हैं, हम लोग उत्तर लिखते हैं। देखिए इसमें कौन सा विकल्प आपका सही होगा, तो देखिए विकल्प सही कौन सा है इसमें देख लीजिए। तो पहला शब्द गलत है हम लोग, और दूसरा भी वाक्य में आप देखेंगे तो हम लोग लिखत गलत है, हम लोग उत्तर लिखते हैं। ठीक है, विकल्प जो है सी, तो विकल्प सी के सभी शब्द सही हैं, हम लोग उत्तर लिखते हैं। ठीक है, और विकल्प डी में हम लोग को इकट्ठा कर दिया तो इसलिए आपका विकल्प जो होगा वह विकल्प सी होगा। ठीक है, आगे चलेंगे।
जो व्यक्ति, वस्तु या परिस्थिति अस्थायी भाव को दीप्त करें या जागृत करें उन्हें क्या कहते हैं? ठीक है, तो उनकी, उनको क्या संज्ञा दी जाती है? तो उन्हें देखिए हम लोग क्या कहते हैं, विभाव कहते हैं। वो कारण जो कि स्थायी भाव को जगाने का काम करते हैं उन्हें क्या कहा जाता है, विभाव कहा जाता है। विभाव दो प्रकार के होते हैं, एक तो होता है आलंबन विभाव और एक होता है उद्दीपन विभाव। आलंबन विभाव भी दो प्रकार का होता है, विषयालंबन और आश्रयालंबन। ठीक है, आगे चलेंगे। बंदव गुरुपद पदुम परागा सुरुचि सुवास सरस अनुरागा। देखिए पंक्ति लिखी है और इस पंक्ति में आपको क्या हुआ है कि ये गलत लिखा है, यहाँ पर उ होना चाहिए। ठीक है, बंदव गुरुपद पदुम परागा सुरुचि सुवास सरस अनुरागा। तो इसमें देखिए कौन, अमीय मोरी में चूरन चारू समन सकल भवरुज परिवार। इसमें आपको छंद बताना है कौन सा छंद है। तो देखिए साथियों इसमें तो सबसे पहले आप मात्रा लगाएं तो देखेंगे आप कि जो मात्रा लगाने से आपको मिलेगा आंसर, तो देख लेते हैं। देखिए पहली पंक्ति में हम लोग पहले दो एक तीन एक चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह दो चौदह दो सोलह। देखिए एक ही चरण में सोलह मात्रा है। दूसरे चरण में देख लेते हैं कितनी मात्रा है, एक दो तीन चार दो छः एक सात एक आठ एक नौ एक दस दस दो बारह चार सोलह। देखिए सोलह, तो मतलब ये सोलह सोलह मात्राओं का चौपाई छंद है, इसको आप लोग देख लीजिएगा। ठीक है, बाकी यह भी छः छप्पा जो होता है छह चरणों का होता है, कुंडलिया भी छह चरणों का होता है। छप्पे में क्या है कि चार चरण रोला के होते हैं और अंतिम दो चरण जो होते हैं वो लाला के होते हैं। कुंडलिया में क्या है कि दोहा और रोला के उपयोग से बनता है। ठीक है, आगे चलेंगे। राम रमापति कर धनु लेव, यह कौन सा अलंकार है यहाँ पर? ठीक है, तो यमक अलंकार है, श्लेष अलंकार है, अनुप्रास अलंकार है, वक्रोक्ति अलंकार। साथियों यहाँ पर अनुप्रास अलंकार है क्योंकि दो राम में र और म वर्ण की आवृत्ति हो रही। ठीक है, आगे चलेंगे। निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो रिक्त स्थान के लिए उपयुक्त शब्द का सही विकल्प है। ठीक है, जहां भाषाओं का रहस्य, मतभेद, मिलन, अलगाव। तो आप देखिए सबसे जो होगा उचित तो वो होगा मिलन, ठीक है। जहाँ भाषाओं का मिलन होता है वहाँ वास्तव में विभिन्न जनपदों के हृदय मिलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो होगा वो मिलन शब्द होगा, ठीक है। थर्टी का आपको देख लेंगे क्वेश्चन कि कौन सा विकल्प सही है थर्टी में, तो थर्टी में बी ऑप्शन ही सही है, ठीक है, बी ऑप्शन सही होगा। आगे चलेंगे। यहाँ मुंह और मूसर की दाल, यह मुंह और मूसर की दाल लोकोक्ति का अर्थ क्या है? तो यह मुंह और मूसर की दाल लोकोक्ति का अर्थ है मजबूरी में आदमी सब कुछ करता है, केवल ऊपरी दिखावा, पुराना गौरव समाप्त, अपनी औकात से बढ़कर होना या करना। देखिए उपयुक्त कौन सा होगा विकल्प, तो सबसे ज़्यादा महत्व जो अर्थ देने वाला विकल्प है वह है सही अर्थ देने वाला विकल्प, तो वह है अपनी औकात से बढ़कर होना या करना, ठीक है। विकल्प डी आपका सही होगा। आगे चलेंगे। बांझ क्या जाने प्रसव की पीड़ा, जिसपे दुख आया ही नहीं वह क्या जानेगा, ठीक है। तो दूसरों का दुख दर्द नहीं समझना, सहानुभूति नहीं दिखाना, संतानहीन होना, जिस पर बीतती है वह जानता है। तो ठीक है, जिस पर बीतती है वही जानता है। आ, जिसके पैर फटे बिवाई सो क्या जाने पीर पराई, ठीक है। जिसके पैर न फटे बिवाई सो क्या जाने पीर पराई, इसका मतलब भी इसी प्रकार से है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और लोकोक्तियों को आप लोग पढ़ भी लीजिएगा, ठीक। आगे चलेंगे। पूर्व मध्यकाल को हिंदी साहित्य में किस नाम से जाना जाता है? पूर्व मध्यकाल, यहाँ पे देखिए पूर्व मध्यकाल की बात हो रही, तो आदिकाल होता है, पूर्व मध्यकाल, पूर्व मध्यकाल, उत्तर मध्यकाल और आधुनिक काल। चार काल हिंदी साहित्य के हैं और इनमें से कौन सा सबसे उपयुक्त है? उत्तर मध्यकाल या पूर्व मध्यकाल किसको कहा जाता है? तो आप लोग साथियों जानते हैं कि गद्यकाल जो है वह आधुनिक काल को कहा जाता है गद्यकाल, और आदिकाल कहा जाता है सबसे प्रथम कालखंड को, और रीतिकाल को उत्तर मध्यकाल कहा जाता है, भक्ति काल को कहा जाता है। ठीक है, तो आपका आंसर जो होगा वह होगा भक्ति काल। ठीक, पूर्व कालखंड कौन सा है? भक्ति काल है। ठीक है, थर्टी थ्री का आगे चलेंगे। देखिए आपके सामने एक पैसेज दिया है और इस पैसेज को पढ़ेंगे। पैसेज पढ़ने के बाद जो भी विकल्प हैं उन विकल्पों पे एक बार दृष्टि डालेंगे, उस पर चर्चा करेंगे। ठीक है, आज किसी भी व्यक्ति का सबसे अलग एक टापू की तरह जीवन संभव नहीं रह गया। भारत में विभिन्न पंथों और विविध मत मतांतरों के लोग साथ साथ रह रहे हैं। ऐसे में यह अधिक जरूरी हो गया है कि लोग एक दूसरे को जानें, उनकी ज़रूरतों को, उनकी इच्छाओं आकांक्षाओं को समझें, उन्हें तरजीह दें और उनके धार्मिक विश्वासों, पद्धतियों, अनुष्ठानों को सम्मान दें। भारत जैसे देश में यह और भी अधिक जरूरी है क्योंकि यह देश किसी एक धर्म, मत, विचारधारा का नहीं है। स्वामी विवेकानंद इस बात को समझते थे और अपने आचार विचार में स्वामी विवेकानंद इस बात को समझते थे और अपने आचार विचार में बहुत समय से समय से बहुत आग विचार में समय से बहुत आगे थे। उनका दृढ़ मत था कि विभिन्न धर्मों संप्रदायों के बीच संवाद होना चाहिए। वे विभिन्न धर्मों संप्रदायों की अनेक रूपता को जायज़ और स्वाभाविक मानते थे। स्वामी जी विभिन्न धार्मिक आस्थाओं के बीच सामंजस्य स्थापित करने के पक्षधर थे और सभी को एक ही धर्म का अनुयायी बनाने के विरुद्ध थे। वे कहा करते थे, यदि सभी मानव एक ही धर्म को मानने लगें, एक ही पूजा पद्धति को अपना लें और एक सी नैतिकता का अनुपालन करने लगें तो यह सबसे दुर्भाग्यपूर्ण बात होगी, क्योंकि यह सब हमारे धार्मिक और आध्यात्मिक विकास के लिए प्राणघातक होगा तथा हमारे तथा हमें हमारी सांस्कृतिक जड़ों से काट देगा। हमें सभी धर्म संप्रदाय, पंथ विचारों के लोगों को और उनकी विचारधाराओं और उपासना पद्धतियों को उचित सम्मान देना चाहिए। किसी भी व्यक्ति को, चाहे वह किसी जाति और धर्म या भाषा से संबंधित है, प्रकृति ने समान बनाया है। सभी मनुष्यों में एक ही परम आत्मा का वास है। जाति जागतिक विकास की दृष्टि से कोई पिछड़ा हो सकता है। यदि कोई पिछड़ा हुआ है तो उसे अपने साथ ले लेने से मानवता खिल उठती है। जो भी व्यक्ति पिछड़ा है उसे अपने साथ ले लेने से क्या होता है? मानवता खिल उठती है। चलिए ठीक है, इस पैसेज को हम लोग आगे करेंगे।
प्रश्नों को। मानवता कब खिल उठती है? जब सभी आध्यात्मिक विकास हो सबका, तो ये नहीं है। देखेंगे, जब सभी में एक स्थित एक परमात्मा को ही एकमात्र सत्य स्वीकार किया गया हो, जब एकाधिक धर्मों को मानने वाले सब साथ रहते हो, जब पिछड़ों को सहारा दिया जाता है। ठीक है, तो देखिए आप सभी विकल्पों पे एक बार नज़र दौड़ा लीजिए। अभी हमने क्या पढ़ा कि पिछड़ा हो सकता है, यदि कोई पिछड़ा हुआ है तो उसे अपने साथ ले लेने से क्या होता है, मानवता खिल उठती है। तो इसको हम लोग अंडरलाइन भी किए थे। तो क्या होगा विकल्प जो आपका होगा क्वेश्चन में, जो पिछड़ों को सहारा दिया जाए, जब पिछड़ों को सहारा दिया जाता है। ठीक है, तो विकल्प आपका क्या होगा, ए विकल्प होगा। ठीक है, ए विकल्प लगा लेंगे आप। आगे चलेंगे थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन में, आध्यात्मिक शब्द में क्रमशः उपसर्ग, मूल शब्द और प्रत्यय हैं। तो इसमें कौन सा प्रत्यय उपसर्ग है? तो देखिए अधि और आत्म प्रत्यय है, साथ ही एक प्रत्यय है, मूल शब्द है ये, ये प्रत्यय है और अधि क्या है, उपसर्ग। इस दृष्टि से देखेंगे तो आपका विकल्प जो है ये सही हो जाएगा। ठीक है, आगे चलेंगे। स्वामी विवेकानंद इस बात को समझते थे और अपने आचार विचार में अपने समय से बहुत आगे थे। वाक्य का प्रकार है, किस प्रकार का वाक्य है? ठीक है, तो देखिए साथियों, दो वाक्य आपस में और समुच्चय बोधक के द्वारा जुड़े हुए हैं। ठीक है, और समुच्चय बोधक अव्यय के द्वारा जुड़े हुए हैं, इसलिए दो सरल वाक्य हैं और और समुच्चय बोधक अव्यय के द्वारा जुड़े हुए हैं, इसलिए देखेंगे तो आपको संयुक्त वाक्य होगा यह। ठीक है, कौन सा वाक्य होगा? संयुक्त वाक्य होगा। गद्यांश के अनुसार धर्म संप्रदायों के विषय में विवेकानंद का विचार था कि केवल हिंदू धर्म की पूजा पद्धति सही है, सभी धर्म समान हैं और सभी संप्रदायों की अनेक रूपता जायज़ और स्वाभाविक है। हिंदुओं को भारत में रहने और आत्म अपना धर्म पालन करने का अधिकार है। ठीक है, अगला विकल्प, भारत में केवल एक ही धर्म का पालन होना चाहिए। तो गद्यांश के अनुसार धर्म संप्रदायों के विषय में विवेकानंद का विचार क्या था?
सभी धर्म समान हैं और धर्म संप्रदायों की अनेक रूपता जायज़ है और स्वाभाविक भी है। ठीक है, यही तो था। थर्टी सेवन का बी आप लगा लीजिएगा। ठीक है, तो साथियों देखिए ये प्रैक्टिस सेट आपके लिए मैं लेकर के आया था और थर्टी सेवन क्वेश्चन इस practice set, seven practice set था ये। ठीक है, इससे पहले मैंने छः प्रैक्टिस सेट आपको सॉल्व कराए, तो आपने अपनी तैयारी को देख लिया होगा और चेक भी किया होगा कि कितनी चीज़ें आपको आ रही हैं। शेष अगला जो प्रैक्टिस सेट होगा, सातवां प्रैक्टिस सेट, उसको लेकर के मैं अगली कक्षा में उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए।